Welcome back to Exon Classes. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं about chloride shift और Hamburger Phenomenon. जो chloride shift जो है वो बेसिकली रिलेटेड है कार्बन डाइऑक्साइड की ट्रांसपोर्टेशन के लिए। और हम बेसिकली क्या जानते हैं कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो ट्रांसपोर्ट करती है तीन मेजर फॉर्म के अंदर। That is when carbon dioxide combine with haemoglobin and form carbamino haemoglobin, जो कि ट्रांसपोर्ट होती है approximately twenty to twenty five percent of the total. Second method है जो कि सबसे मेजर मेथड है कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्टेशन का, वो है in the form of bicarbonate, और ये ट्रांसपोर्ट होती है अप्रोक्सीमेटली सेवेंटी परसेंट, और जो बच गया बाकी वो डिसॉल्व्ड प्लाज्मा के थ्रू ट्रांसपोर्ट होती है और वो होता है अप्रोक्सीमेटली सेवन परसेंट। तो transportation of the C O two के बेसिस पे chloride shift होता है। हम बेसिक डायग्राम ये देखते हैं कि ये हमारा टिश्यू है और ये हमारा क्या है, ब्लड प्लाज्मा है और उसके अंदर हमारी एक आर बी सी है। तो हम क्या जानते हैं कि टिश्यू के अंदर सेलुलर एक्टिविटीज़ हो रही हैं। से फॉर एग्जांपल ग्लूकोज का कंप्लीट ब्रेकडाउन हो रहा है। जब ग्लूकोज का कंप्लीट ब्रेकडाउन होता है तो उस केस में क्या होगा, C six H twelve O six ये ग्लूकोज है, ये प्रेजेंस में हमें क्या देगा, six molecules of C O two plus में six molecules of H two O plus में एनर्जी, ठीक है। और ये एनर्जी सेल यूटिलाइज कर लेगा अपनी फंक्शनिंग के लिए। हमने यहाँ क्या देखा टिश्यू लेवल पे कि ऑक्सीजन है ना, उसका अमाउंट और टाइम के साथ डिक्रीज होगा, और जबकि जो सी ओ टू का जो कंसंट्रेशन है वो टाइम के साथ इंक्रीज होगी। और हम एक बेसिक बात जानते हैं डिफ्यूज़न के बारे में कि जब भी डिफ्यूज़न होता है वो होगा from high concentration gradient to low concentration gradient, right. और ये जो हमारी जो आर बी सी है ये आई है हमारी कहाँ से, एल्वियोलाई से। एल्वियोलाई से आई है तो इसके अंदर क्या है, हीमोग्लोबिन बाउंड है किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ। तो देखते हैं क्या होगा। तो ये जो यहाँ सी ओ टू बनी, मैं सिर्फ सी ओ टू यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ ये सी ओ टू बनी, ये सी ओ टू डिफ्यूज़ करेगी कहाँ, आर बी सी के अंदर, राइट। आर बी सी के अंदर जब ये डिफ्यूज़ करेगी तो आर बी सी के अंदर क्या प्रेजेंट है, पहले ही वाटर भी प्रेजेंट है आर बी सी के अंदर, ये सी ओ टू आ जाएगी, तो ये बनाएंगी bicarbonate H two C O three, और ये अनस्टेबल फॉर्म है तो ये फर्दर कन्वर्ट हो जाएगा in H positive and H C O three negative, यानी hydrogen positive and bicarbonate negative ion के अंदर। और इंटरेस्टिंग सी बात क्या है कि ये जो फेनोमेनन है ये कैरिड आउट किया जाता है by one of the most efficient enzyme that is carbonic anhydrase. और ये जो प्रोसेस है ना ये रिवर्सिबल डायरेक्शन में होता है।
तो हम इसे बेटर इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। That is reversibility को शो करने के लिए हम ऐसे एरोज यूज़ करते हैं और इन दोनों ही केस में जो एंजाइम यूज़ होगा वो होगा carbonic anhydrase. अब हम इन डेप्थ एनालिसिस देखते हैं। तो हमने क्या देख लिया था कि सी ओ टू हमारी कहाँ से आई, टिश्यू लेवल से आर बी सी के अंदर आई, आर बी सी के अंदर आ गई, ये कंबाइन किया वाटर के साथ, वाटर से बाइकार्बोनेट बना, बाइकार्बोनेट यहाँ hydrogen ion and H C O three negative के अंदर टूटेगा। तो विद the time क्या देख रहे हैं आप कि सी ओ टू ज़्यादा ज़्यादा प्रोड्यूस होगी, आर बी सी के अंदर ज़्यादा ट्रांसपोर्ट होगी थ्रू the diffusion, और अल्टीमेटली जब ये ब्रेकडाउन हो रही है यहाँ तो हम क्या देख पा रहे हैं, यहाँ हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन इंक्रीज हो रही है। अगर अभी तक आपने हमारा ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व की वीडियो नहीं देखी है तो आप आई बटन पर जाके देख सकते हैं। तो जैसे ही हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन इंक्रीज होगी वैसे ही हम क्या जानते हैं कि जो हमारा जो ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व है, ओ डी सी से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ मैं ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व को, ये शिफ्ट होगा टुवर्ड्स the right direction में। जब ये ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व जो राइट डायरेक्शन में जब शिफ्ट होता है तो ये कंडीशन फेवरेबल किसके लिए हो जाती है, सी ओ टू के लिए, या फिर हम क्या कह सकते हैं कि जो एच बी ओ टू जो प्रेजेंट है इस आर बी सी के अंदर वो डिसोसिएट हो जाएगा into H B and O two. ठीक है, तो यहाँ क्या बना, एच बी प्लस में ओ टू, ये ही मैंने यहाँ रिप्रेजेंट किया है। अब क्या होगा, ये जो ऑक्सीजन है ये along the concentration gradient move करेगा और ये टिश्यू के अंदर एंटर कर जाएगा। जब हाइड्रोजन की आयन कंसंट्रेशन इंक्रीज हो रही है तो जो एफिनिटी है ऑक्सीजन की हीमोग्लोबिन के साथ वो डिक्रीज होती है। इस इफेक्ट को हम कहते हैं बोर्स इफेक्ट। अगर अभी तक आपने हमारी Bohr's effect and Haldane effect की वीडियो नहीं देखी है तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो बोर इफेक्ट हो गया हमारा कहाँ पे, टिश्यू लेवल पे। नेक्स्ट अब क्या बच गया कि हाइड्रोजन आयन ने अपना काम कर दिया। अब सेकंड जो चीज़ बनी है वो बनी है अपनी बाइकार्बोनेट आयन, आर बी सी से ब्लड प्लाज्मा में चला जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ आर यहाँ क्या है, आर बी सी के अंदर एच सी ओ थ्री यानी बाइकार्बोनेट आयन की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, हमारा जो ब्लड प्लाज्मा है वहाँ कंसंट्रेशन कम है, इस वजह से along the concentration gradient ion है वो मूव कर जाएगा from R B C to the blood plasma. अगर ये ब्लड प्लाज्मा में मूव कर रहा है तो यहाँ पे आप क्या कंडीशन आ रही है, ये कंडीशन तो अभी भी यहाँ प्रेजेंट है, यानी हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन तो ज़्यादा है और एच सी ओ थ्री जो बाइकार्बोनेट आयन है ये मूव करके कहाँ, ब्लड प्लाज्मा में। तो ओवरऑल इस आर बी सी के अंदर क्या कंडीशन जनरेट हो रही है अगर आप सोच के देखें तो यहाँ हाइड्रोजन आयन की concentration inside the R B C increase हो रही है जब ये बाइकार्बोनेट आयन मूव कर रहा है from R B C to the blood plasma. इस चीज़ को बैलेंस करने के लिए, इलेक्ट्रोस्टैटिक बैलेंस बनाने के लिए क्या होगा कि जो ब्लड प्लाज्मा है ना उससे क्लोरीन आयन मूव करेंगे इनटू the R B C.
ठीक है, यानी ये जो ब्लड प्लाज्मा था यहाँ से क्लोरीन आयन मूव कर जाएंगे इनटू the R B C. क्यों? क्योंकि इस आर बी सी के अंदर जो बाइकार्बोनेट आयन बना था वो मूव कर गया था कहाँ, टू the blood plasma. और इसी को हम कहते हैं chloride shift और Hamburger Phenomenon, राइट। अब दिक्कत क्या आती है कि सर ये तो हमें समझ में आ गया कि ये क्लोरीन आयन मूव कर गया, लेकिन ये क्लोरीन आयन आ कहाँ से रहे हैं? ये तो हमने देख लिया कि बाइकार्बोनेट आयन यहाँ से जनरेट हो रहे हैं, लेकिन ये क्लोरीन आयन आ रहे हैं कहाँ से आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं, इसके बारे में हम थोड़ी सी डिस्कशन कर लेते हैं। ये हम जानते हैं कि जो carbonic anhydrase है ना, ये दोनों ही डायरेक्शन में रिएक्शन को लेके जाता है। ये तो हमने देखी सारी information at the level of tissue, जब आर बी सी से टिश्यू के अंदर ऑक्सीजन जा रहा है, और इसी का एग्जैक्ट रिवर्स फेनोमेनन होता है in the alveoli of the lungs. वहाँ क्या होगा, उसे हम कहेंगे reverse chloride shift. Reverse chloride shift होगी। उस केस में क्या होगा कि at the level of lungs, lungs के लेवल पे क्या होगा कि जो हमारा क्या बना था, जो बाइकार्बोनेट आयन था, यानी H C O three negative ion थे, ये दोबारा मूव कर जाएंगे किसके अंदर, आर बी सी के अंदर। से इलेक्ट्रोस्टैटिक बैलेंस में डिस्टर्बेंस आएगी और उस डिस्टर्बेंस को मैनेज करने के लिए क्लोराइड आयन अगेन मूव कर जाएंगे from R B C to the blood plasma. इस तरीके से जो क्लोराइड आयन जो यहाँ एंटर किए थे एट the tissue level, वो लंग्स के लेवल पे दोबारा रिस्टोर हो जाएंगे और इस फेनोमेनन को हम क्या कहते हैं, Reverse Chloride Shift, जो कि ऑपरेट होता है एट the lungs level, और chloride shift जो है वो होता है हमारे टिश्यू लेवल पे, right. If you like the video then please do hit the like button and subscribe to our channel for more updates. और जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उन सभी के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में, अगर अभी तक आप वहाँ कनेक्ट नहीं हुए हैं तो जाके हो जाएं ताकि आप कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना करें। Thank you so much.